पश्चिम बंगाल में चुनाव के बाद हुई हिंसा को भला कौन भूल पाया है। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल Jagdeep Dhankhar ने रणपगली में कैंप का दौरा किया और लोगों से मुलाकात की। चुनाव के बाद पश्चिम बंगाल में हुई हिंसा की वजह से यहां कुछ लोगों ने शरण ली है। धनखड़ ने यहां लोगों से मुलाकात की, उनके दुख दर्द को सुना। लोग अपना दर्द बयां करते करते इतने भावुक हो गए कि उन्होंने धनखड़ के पैर पकड़ लिए और बिलख बिलख कर वो रोने लगे। इन तस्वीरों को देखकर हर किसी का कलेजा कांप गया। धनखड़ भी थोड़ी देर के लिए स्तब्ध हो गए, क्योंकि इस तरीके से महिलाओं का फूट फूट कर रोना किसी के भी कलेजे को चीर कर रख देगा। चुनाव के नतीजों के बाद हिंसा प्रभावित इलाकों का गवर्नर ने दौरा किया था। इस दौरान उन्होंने हिंसा से प्रभावित लोगों से भी मुलाकात की थी। बंगाल में चुनावी नतीजे आने के बाद से लगातार बीजेपी वोटरों को निशाना बनाने का आरोप ममता सरकार और उनकी पार्टी पर लग रहा है कि बर्बर कार्रवाई करते हुए कई लोगों की जान ले ली गई है, ऐसा आरोप टीएमसी पर लगा है और यही कारण है कि लोग डर से बड़ी संख्या में असम की तरफ पलायन कर गए। वहीं राज्यपाल ने इन लोगों से मुलाकात के बाद ममता सरकार के कामकाज के तरीकों पर कई सवाल खड़े किए हैं।
मेरा यहाँ पर इस परिस्थिति में आना बहुत ही पीड़ादायक है। मैंने कभी कल्पना नहीं की थी कि राज्यपाल का दायित्व निभाते हुए मुझे इस गंभीर पीड़ा से गुजरना पड़ेगा। 2 मई को नतीजे जारी होने के पश्चात पश्चिम बंगाल का रक्त रंजित होना, मानव अधिकारों का हनन होना, we have seen killings, arson, loot, rampant vandalism, इससे मन मेरा बहुत दुखी हुआ है। देश और दुनिया में लोगों ने मुझसे एक प्रश्न किया, Elections were there in 4 states and 1 union territory. Paschim Bengal अकेला रक्त रंजित क्यों है? पश्चिम बंगाल में खून क्यों बह रहा है? पश्चिम बंगाल अकेले में violence क्यों हो रहा है? तमिलनाडु में सत्ता का परिवर्तन हुआ है, आसाम में सत्ता ने कंटिन्यू किया है, वहां तो कुछ ऐसा नहीं हुआ है। मैंने बात पर ध्यान दिया और जो दुर्भाग्यपूर्ण घटनाक्रम चालू हुआ, मुझे कहते हुए दुख होता है। उसकी शुरुआत मुझे समझ में नहीं आता कैसे एक अनुभवी नेता कर सकता है। माननीय मुख्यमंत्री ने की। चुनाव के दौरान उनका ये कहना कि सेंट्रल फोर्सेस सदा के लिए नहीं रहेंगी और हम बाद में देख लेंगे, ये उनको शोभा नहीं देता। प्रजातंत्र इसकी इजाजत नहीं देता। कॉन्स्टिट्यूशन की मर्यादा के विपरीत है। और मुख्यमंत्री का ऐसा कहना अत्यंत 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 दुखदाई है। पर वो यही नहीं रुकी, उन्होंने अपने समर्थकों को, खास तौर से महिलाओं को उकसाया कि सेंट्रल फोर्सेस का विरोध करें, यूटेंसिल से करें, अन्य माध्यम से करें। This is not according to constitution. This is antithetical to rule of law. This can't be countenanced. जो घटनाक्रम कूच बिहार में हुआ, जिस मुख्यमंत्री ने जेनोसाइड कहा, कोल्ड ब्लडेड मर्डर कहा, ज्यादा नहीं कहूंगा, मामला विचाराधीन है। पर मुख्यमंत्री की चुप्पी जब पूरा प्रांत रक्त रंजित हो रहा है, मेरे लिए परेशानी का सबक है।
सर, वेस्ट बंगाल में एक कल्चर दिखाई दे रहा है।
सुनिए सुनिए, मीडिया से भी अनुरोध करूंगा, हमारा सोच पॉजिटिविटी का होना चाहिए, सुधारवादी तरीके से होना चाहिए। मुझे समझ में नहीं आता टकराव टकराव टकराव, ये टकराव कब तक चलेगा? केंद्र से टकराव, राज्यपाल से टकराव, चुनाव आयोग से टकराव, सेंट्रल फोर्सेस से टकराव, ये भारत के संविधान की आत्मा के विपरीत है।
कूच बिहार में मैंने क्या देखा, पूरे प्रांत में क्या देखा?